इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे NLC INDIA लिमिटेड के बारे में, जिसने कि क्वार्टर वन के नंबर्स को मार्केट आवर्स में पब्लिश कर दिया। तो बात करी जाए अगर कंपनी के आउटकम की, तो कंपनी ने क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी, जिसमें कि स्टैंड लोन और कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स है along with the limited review reports. उसके बाद देखेंगे तो एक और चीज़ देखने को मिली, to enhance the investment limit in the equity share of Neyveli Uttar Pradesh power from 2600 crore to 3600 crore. उसके बाद एक और इन्हेंसमेंट देखने को मिली इन्वेस्टमेंट में, जो कि 50 करोड़ से लेकर 1500 करोड़ तक हो सकती इन वन और मोर ट्रांचेस। तो टोटल दोस्तों ये तीन आउटकम हमें आज के देखने को मिले, डिविडेंड, बोनस, स्प्लिट्स, इन तीनों चीज़ों में से किसी भी चीज़ की अनाउंसमेंट नहीं देखने को मिल रही है। अगर बात करते हैं कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स की, जो कि अगर आप देखेंगे तो डिटेल्स आपके सामने। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें, जिससे कोई भी लेटेस्ट अपडेट आए आप तक टाइमली पहुंचता रहे, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही आपको थोड़ी देर में इस चैनल के ऊपर अपडेट मिल जाएगा। और अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन बटन से मेंबरशिप को भी ज्वाइन करके चल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस बार के जो कंपनी के कंसोलिडेटेड नंबर्स हैं वो हमें कैसे देखने को मिल रहे हैं। तो साल दर साल बेसिस की अगर आप बात करेंगे, सारे फिगर ऑलरेडी हमें रुपीज़ इन करोड़ में देखने को मिल रहे हैं। रिवेन्यू की बात करें तो क्वार्टर वन की अर्निंग्स फर्स्ट कॉलम में है, देन क्वार्टर फोर का डेटा है, then last year quarter one की अर्निंग्स है। तो अगर बात करें कंपनी के रेवेन्यू की, जो कि ईयरली बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो 3300 करोड़ से इस बार 3376 पे आ गया। तो साल दर साल बेसिस पे थोड़ी बहुत ग्रोथ है और पीडीएफ कंपनी की तरफ से ही पब्लिश है तो थोड़ा ब्लर भी देखने को मिल रहा है। और ईयर क्वार्टर ऑन क्वार्टर 3500 से 3300 पे आ गया। मार्केट एस्टिमेट की बात करें तो 3800 करोड़ का एस्टिमेट लगाया गया था, जो कि हमें बिल्कुल मिस होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो मार्केट एस्टिमेट को तो रिवेन्यू बीट नहीं कर पाए और क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिरावट और ईयरली बेसिस पे नॉमिनल सी ग्रोथ देखने को मिल रही है। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 3400 से 36 पे आ गई, क्वार्टरली 4000 करोड़ से 36 पे। तो ईयरली बेसिस पे अगर आप देखेंगे तो कंपनी की इनकम तो हमें ठीक ठाक बढ़ती हुई देखने को मिल रही है, बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप देखेंगे तो टोटल इनकम में आपको गिरावट भी देखने को मिल रही है। देन डिस्कस करते हैं कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस, जो कि होते हैं कंपनी के खर्चे, जो 2800 करोड़ से 29 पे आ गए ईयरली और 36 से 29 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो क्वार्टरली इनकम कम थी तो एक्सपेंसेस कम थे, ईयरली इनकम बढ़ी तो कंपनी के खर्चे भी बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो लास्ट ईयर की अगर बात करी जाए तो कंपनी के लास्ट ईयर क्वार्टर वन में जो प्रॉफिट थे टोटल वो 413 करोड़ के थे, वो इस बार 566 पे आ गए और क्वार्टर फोर में 113 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 566 पे आ गए। तो काफ़ी मैसिव नंबर है और मार्केट का जो एस्टिमेशन था प्रॉफिट को लेके वो 476 करोड़ का था, जो कि पूरी तरीके से बीट होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह ज़बरदस्त नंबर है और मार्केट एस्टिमेट को भी in terms of profit beat किया। सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में 2.94 से 3 पे आ गया ईयरली और 2.22 से 3.58 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो ओवरऑल दोस्तों काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं।
मार्केट की रिएक्शन की बात करें तो देख सकते हैं आप रिजल्ट आने के बाद हमें पाँच परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी दो बज के तेरह चौदह मिनट पे देखने को मिल रही थी। तो आपके पास NLC INDIA के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।